सोशल मीडिया पर हमेशा एक्टिव रहने वाली Deepika Padukone ने 2020 खत्म होते ही अपने सारे इंस्टा post delete कर दिए। इसके साथ ही उन्होंने अपने सारे ट्वीट भी delete कर दिए। नए साल के मौके पर जब दीपिका का इंस्टा अकाउंट देखा गया तो जीरो post नजर आई। वहीं उनकी इंस्टा स्टोरी अभी भी देखी जा सकती है। खुद Deepika Padukone ने अभी तक इसकी वजह नहीं बताई है। अब आप भी परेशान हो रहे होंगे कि आखिर नए साल के मौके पर Deepika Padukone ने ऐसा क्यों किया। Deepika Padukone ने अपनी दमदार एक्टिंग के दम पर लोगों के दिलों में खास जगह बनाई है। दीपिका के instagram पर बावन मिलियन फॉलोअर्स हैं। वहीं Twitter पर भी उनकी काफ़ी फैन फॉलोइंग है। उनके चाहने वाले उनसे जुड़ी हर खबर जानने के लिए काफ़ी बेताब रहते हैं। लेकिन दीपिका के फैंस को एक बात काफ़ी परेशान कर रही होगी कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने अचानक से अपनी सारी post और ट्वीट delete कर दिए। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि ऐसा क्या हुआ जो दीपिका को ये कदम उठाना पड़ा। खबरों की माने तो Deepika Padukone किसी खास प्रोजेक्ट की तैयारी कर रही हैं, जिसके चलते उन्होंने अपनी प्रोफाइल फोटो भी चेंज कर ली है। ऐसे में कहा जा रहा है कि ये किसी प्रमोशन का हिस्सा भी हो सकता है। फैंस को अब ये जानने के लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। वहीं साल 2020 में दीपिका की जिंदगी में काफी उथल-पुथल मची रही। उनका नाम ड्रग्स केस में सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर उन्हें काफी ट्रोल भी किया गया था। मीडिया यूजर्स ने उन पर काफी सारे मीम्स भी बनाए जो काफी वायरल हुए। हो सकता है इन सभी बातों को भुलाने के लिए दीपिका ने अपनी post delete कर दिए। इसके अलावा अंदाजा ये भी लगाया जा रहा है कि Deepika Padukone 2021 में एक नए सिरे से शुरुआत करना चाहती है, जिसके चलते उन्होंने ऐसा किया है। वैसे इस टाइम Deepika Padukone फिल्मों से दूर राजस्थान में रणवीर सिंह नए साल का जश्न मना रही है। वैसे आपको बता दें कि अपने सारे post delete करने के बाद Deepika Padukone ने एक ऑडियो डायरी भी शेयर कर अपने फैंस को नए साल की बधाई दी है। तो आप ज्यादा परेशान ना हो कि आखिर Deepika Padukone ने ऐसा क्यों किया।